हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। आज की अपनी क्लास है C प्लस प्लस, जिसके अंतर्गत अपन पढ़ेंगे comparison between functional programming and object oriented programming, दोनों में बेसिक क्या अंतर है, है ना। तो कंपैरिजन करते हुए इनके बेसिक जो मेन मेन कंपैरिजन के पॉइंट है वो डिस्कस करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, याद होना चाहिए। तो कंपैरिजन में देखें कि एक तो अपने दो तरह की प्रोग्रामिंग होती है। एक तो अपन है ना traditional programming करें तो traditional programming के अंतर्गत अपन ने C language, Fortran language, COBOL language, Pascal language, इनमें जो कोडिंग करते हैं वो Functional Programming होती है। यानी कि कोई भी आप प्रोग्राम्स लिखोगे, प्रोग्राम का जो भी कोड लिखोगे वो पूरा एल्गोरिथम का बेस लेके चलता है, जिसमें है ना कोई भी अपन एक्टिविटीज को कैसे फॉलो करेंगे तो पूरी स्टेप्स लिखनी होती है। तो अल्गो को बेस लेके फिर कोडिंग लिखते हैं अपन। और एक अपनी प्रोग्रामिंग होती है Object Oriented Programming, जिसमें अपने लिखने की जो स्टाइल्स होती है वो चेंज हो जाती है। तो इसमें अपन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में क्या करते हैं कि पूरा जो काम करेंगे तो डेटा को लेके एक object बनाएंगे और डेटा के साथ में मेथड्स या फंक्शंस को बाइंड करेंगे, तो पूरा जो काम होगा वो एक object के अंतर्गत आ जाएगा पूरा। तो यहाँ पे अपन object को फोकस करते हैं, ठीक है ना। तो पूरा object को मेन फोकस करते हुए कि डेटा में कैसे काम करोगे वो डिफाइन करना होता है अपन को। तो OOPs का अलग कंसेप्ट हो जाता है और Functional Programming का अलग कंसेप्ट हो जाता है। तो अपन है ना मेन मेन जो पॉइंट है वो देखें और थोड़ा समझने की कोशिश करें कि दोनों प्रोग्रामिंग में बेसिक क्या अंतर है। तो एक तो अपन है ना Functional Programming, जिसको प्रोसीजर Oriented Programming भी कहेंगे, और एक Object Oriented Programming जिसको Object Oriented Programming भी कहेंगे। तो दोनों में क्या अंतर है? तो पहला पॉइंट अपना हो जाता है कि Functional Programming को अपन POP के नाम से जानते हैं, कि फंक्शनल जो प्रोग्रामिंग होगी वो आपका POP के नाम से आप इसको जानोगे, POP. तो POP का पूरा फॉर्म हो गया, पी मीन्स हो गया प्रोसीजर, प्रोसीजर ओरिएंटेड है ना, और यह पी का मतलब हो गया प्रोग्रामिंग, हो गया ना POP, प्रोसीजर Oriented Programming, या इसको अपन traditional programming भी कह सकते हैं। मतलब तीनों का सिमी, सिमिट, सिमिलर टाइटल है। Functional Programming कह दो, POP कह दो, traditional programming कह दो, सेम मीनिंग है इन सब की। और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का फुल फॉर्म हो गया, ओ का मतलब हो गया object, है ना, ओ फिर ओ, ओ मीन्स हो गया ओरिएंटेड, पी मीन्स हो गया प्रोग्रामिंग। तो Object Oriented Programming OOPs short में double O P, double O P means Object Oriented Programming. अब इनमें जो बेसिक जो डिफरेंस हुआ, ये तो फुल, फुल फॉर्म होगी फर्स्ट वाली तो आप सबको याद हो जाएगी। सेकंड पॉइंट है कि अपन जो Functional Programming होती है यानी कि POP, उसमें जो अप्रोच फॉलो करते हैं वो करता हूँ मैं top down approach. Top down approach को फॉलो करूँगा। तो टॉप डाउन अप्रोच एक्चुअल में होती क्या है, तो नाम से ही यह क्लियर है कि टॉप लेवल पे आपका जो होता है ना टॉप लेवल, तो यहाँ पे अपन है ना मेन मॉड्यूल लिखेंगे कि टॉप लेवल पे आप मेन मॉड्यूल लिखो। जैसे मेन फंक्शंस को टॉप लेवल पे लिख दिया, और जो सब फंक्शंस होते हैं प्रोग्राम के छोटे छोटे ब्लॉक्स होते हैं उसको अपन है ना बॉटम लेवल पे लिखेंगे। जैसे ये है ना छोटे छोटे ब्लॉक्स कह दो, ये ये है ना फर्दर प्रोग्रामिंग होती है ना कि लार्ज प्रोग्राम होता है तो छोटे छोटे स्मॉल टास्क में ब्रेकअप करते हैं और ईच टास्क को इंडिपेंडेंट लिख देते हैं। तो इस तरह की जो कोडिंग होती है, तो यहाँ पे जैसे मान लो कि फंक्शंस वन हो गया, ये ये फंक्शंस टू हो गया, है ना, ये फंक्शंस थ्री हो गया, तो ये अपन ये मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग भी कह सकता हूँ मैं इसको, ये फोर हो गया, तो ये फाइव हो गया। तो अपन ने टॉप लेवल पे तो मेन मॉड्यूल लिखा, टॉप लेवल पे ये तो हो गया आपका मेन मॉड्यूल, और ये बॉटम लेवल पे सब मॉड्यूल हो गए, ये सब पार्ट हो गए, सब प्रोग्राम्स कह दो, है ना, फंक्शंस कह दो। तो इस तरह की जो अप्रोच होती है ना टॉप डाउन कहलाती है। तो अपन C लैंग्वेज में या प्रोसीजर ओरिएंटेड में जब भी प्रोग्रामिंग करेंगे तो सिंपल सी थ्योरी है, मेन फंक्शंस को सबसे टॉप पे रखो और सब फंक्शंस को बॉटम पे रखो। ये स्टाइल को फॉलो करते हुए अपन है ना Functional Oriented Programming को लिखेंगे। और बॉटम अप अप्रोच किस में यूज करेंगे, Object Oriented Programming में। Object Oriented Programming में जो फॉलो करेंगे वो बॉटम अप अप्रोच को यूज करूँगा। ये एक्चुअल में होती क्या है, तो इसका सिंपल सा मतलब होता है कि फंक्शंस जितने भी अपने होते हैं ये काम करेंगे तो फंक्शंस को तो ऊपर लिख दो या Functional Programming तो ऊपर बना दो और नीचे आप टॉप मॉड्यूल को नीचे लिख दो। इस तरह से मान लो मैंने ये कोडिंग कर रहा हूँ मैं इस तरह से, और सबसे बॉटम लेवल पे ये आपका ना मेन मॉड्यूल आ जाएगा। यहाँ पे टॉप डाउन का जस्ट रिवर्स प्रोसेस हो गया, तो ये बॉटम पर मेन मॉड्यूल आ जाएगा, बॉटम लेवल पर मेन मॉड्यूल राइट करेंगे अपन, मेन फंक्शंस को राइट करूँगा मैं। सी प्लस प्लस की बात करें तो मेन फंक्शंस होता है, और ये आपका सब फंक्शंस ऊपर आ गए, उल्टा हो गया ये सब फंक्शंस, यानी कि फंक्शंस का पूरा पार्ट तो टॉप लेवल पे आएगा, और जब अपन पूरे फंक्शन से कनेक्टिविटी करेंगे तो एक मेन मॉड्यूल लिखेंगे, वो जाएगा आपका बॉटम लेवल पर। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में बॉटम अप और Functional Programming में टॉप डाउन, ये याद याद रखने का इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है। फिर नेक्स्ट अपन थर्ड नंबर का पॉइंट देखें कि most of the functions share global type, कि इसमें जितना भी डेटा पार्ट होगा ना फंक्शंस में जो शेयर करेंगे वो ग्लोबल टाइप का रहेगा।
कि जैसे अपन ने यहाँ पे डेटा मान लो कि मैंने इंटीजर ए ले लिया है ना, बी ले लिया, फिर ये फंक्शंस में बना रहा हूँ, मैंने ये एक फंक्शंस बना दिया, जैसे ये मैंने ना फंक्शंस वन बना दिया, ठीक है ना, फिर ऐसे ही फंक्शंस टू बना दिया, फंक्शंस टू बना दिया। तो ये अलग अलग ब्लॉक है ना, ये ये आपका फंक्शंस टू कह दो, ये फंक्शंस वन कह दो। तो ये डेटा को अपन जब यूज करेंगे तो ये इसको शेयरिंग कर कर सकते हैं कि इसमें भी अपन यूज कर सकते हैं, इसमें भी यूज कर सकते हैं। तो इसमें कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं रहेगी, डेटा को यूज करने में कोई भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं रहेगी। डेटा को अपन है ना शेयर कर सकते हैं, ग्लोबल टाइप या पब्लिक टाइप की एक्सेसिंग दे सकता हूँ। और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में जो चलेगा कंसेप्ट, डेटा हिडन रहेगा, can not be accessed, अपन आउटर साइड उसको एक्सेस कर ही नहीं सकते एक्सटर्नल फंक्शंस। कि कोई भी जैसे ये आपका डेटा रखोगे ना तो एक क्लास के अंदर रखोगे, तो ये अपन एक क्लास बनाएंगे और क्लास में डेटा को पैक कर दूंगा मैं। जैसे क्लास का नाम ए बी सी दे दूंगा और डेटा डेटा पार्ट में इनसाइड क्लास यूज करूंगा, data part used inside class. तो इनसाइड रखने से क्या हुआ कि डेटा हिडन हो गया, तो यहाँ पे डेटा हिडन हो गया, यहाँ पे डेटा हिडन हो गया। अब हिडन होने से आउटर यूजर के लिए उसकी एक्सेसिंग बंद हो गई, तो ग्लोबल टाइप की शेयरिंग नहीं हुई यहाँ पे, डेटा सिक्योर हो गया यहाँ पे कि बाहर का कोई भी फंक्शंस है उस डेटा को एक्सेस नहीं कर पाएगा। डेटा को एक्सेस कर, करेगा वही एक डेटा को एक्सेस करेगा जो क्लास के अंदर डेटा के साथ रखा हुआ है, वही फंक्शंस डेटा को एक्सेस करेगा। तो data is hidden and can not be accessed by external functions, important point हो गया ये भी। तो इसमें है ना फंक्शंस की Functional Programming में कि फंक्शंस जो भी शेयर करेगा ना ग्लोबल डेटा को शेयर करेगा, और डेटा यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में data is hidden and can not be accessed by external functions. फिर यहाँ पे अपन जो देखेंगे theory, data move openly around the system from functions to functions, कि डेटा का जैसे आपका कोई मूवमेंट रहेगा, मान लो ये मेरा एक फंक्शंस है, ये फंक्शंस वन नाम दे दिया मैंने, ठीक है ना, ये एक फंक्शंस बना दिया, एक मेरा ये फंक्शंस टू बना दिया, फंक्शंस टू कह दिया इसको, ठीक है ना। तो अपन डेटा को जो मूवमेंट करेंगे तो फंक्शंस टू फंक्शंस करेंगे। मान लो ये फंक्शंस थ्री है, ये फंक्शंस थ्री है, तो अपन डेटा को जब यूज करेंगे तो फंक्शंस टू फंक्शंस ऐसे मूवमेंट कर सकते हैं, फंक्शंस टू फंक्शंस, ठीक है ना। डेटा ऐसे फंक्शंस टू फंक्शंस पास कर सकता हूँ मैं डेटा को। और यहाँ पे क्या करेंगे, object बनाऊंगा मैं यहाँ पे, कि ये जैसे मान लो यहाँ डेटा रखेंगे, एक object हो गया, यहाँ पे डेटा रखूँगा ये दूसरा object का, या तीसरे object का डेटा, यहाँ पे आपका फंक्शंस हो गया, फंक्शंस वन कर दो, ये फंक्शंस टू कर दो, है ना, ये फंक्शंस थ्री कर दो। अब अपन जो डेटा को मूवमेंट करेंगे ना, object वन है, object टू मान लो, ओ टू मतलब object टू, object थ्री, तो अपन डेटा को जो अपन मूवमेंट करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे, तो object के जो मेंबर फंक्शंस होंगे है ना, इन फंक्शंस से फंक्शंस के थ्रू करेंगे अपन, तो फंक्शंस टू फंक्शंस ये अपना डेटा का मूवमेंट होगा, कम्युनिकेट होगा। तो object में communicate with each other through functions, मतलब object के ही फंक्शंस होंगे, मेंबर फंक्शंस होंगे, उनके थ्रू ही डेटा को अपन है ना आपस में कम्युनिकेट कर पाएंगे। तो दोनों का वे कम्युनिकेशंस का जो डेटा का है ना अलग अलग हो गया। इसमें अपन क्या करते हैं कि नेक्स्ट देखें point, programs are divided into functions. तो ये कैसे कि जैसे अपन होता है ना कि लार्ज प्रोग्राम है, ये एक आपका लार्ज प्रोग्राम है, ये मान लो ये लार्ज प्रोग्राम है ये। अब इस लार्ज प्रोग्राम को अपन डिवाइडेशन करते हैं, यहाँ पे इसको मैं ब्रेकअप करूँगा, ब्रेकअप, तो ब्रेकअप करूँगा तो ऐसे है ना स्मॉल छोटे छोटे मॉड्यूल्स बनाऊंगा मैं ऐसे। तो ये फंक्शंस मान लो वन कर दो, फंक्शंस टू कर दो, फंक्शंस थ्री कर दो, फिर ईच फंक्शंस की इंडिपेंडेंट टास्क हो गई, each functions write independently, write independent, independent write करेंगे इनको। तो यहाँ पे अपना पॉइंट क्या हुआ, program are divide into functions. Large program होगा उसको ब्रेकअप करेंगे, छोटे छोटे ऐसे स्मॉल पीस बनाएंगे, एवरी पीस को इंडिपेंडेंट राइट करेंगे और हर पीस का एक अपन है ना नाम असाइन कर देंगे, तो वो अपने आप में फंक्शंस होगा। और यहाँ की जो करेंगे ना अपन, program are divide into object, तो पूरा ही प्रोग्राम का जो डिवाइडेशन होता है पूरा एक object बनेगा। यहाँ पे object में डिवाइडेशन करते हैं पूरे प्रोग्राम को कि कोई object बनाएंगे तो object में फिर डेटा भी रहेगा, यहाँ पे डेटा और पूरा है ना यहाँ मेथड बना देंगे बहुत सारे। तो यहाँ फंक्शंस वन हो गया, फंक्शंस टू हो गया, तो इन डेटा को फिर ये ऑपरेट कर लेगा। तो पूरा प्रोग्राम है ना object के अंदर ही डिवाइडेड हो, डिवाइडेशन होगा पूरा प्रोग्राम्स का। फिर यहाँ पे अपन देखें तो यहाँ पे अपन जो Functional Programming जो होती है यानी कि प्रोसीजर ओरिएंटेड, तो उसमें अपन एम्फेस, एम्फेसिस है ना इज ऑन डूइंग थिंग्स, कि अपन क्या करेंगे कैसे करेंगे, तो Algorithms को अपन पूरा है ना एम्फेसिस करेंगे यहाँ पे।
Algorithm को ज़्यादा फोकस करेंगे, पूरा अल्गो को लेके पूरी कोडिंग चलती है। तो पूरी एक्टिविटीज कि कैसे होता है कोई वर्क, तो उस एक्टिविटीज को लिखना होगा। और इसमें क्या करेंगे, emphasis is on data rather than procedure. तो यहाँ पे डेटा को अपन एम्फेसिस करेंगे, प्रोसीजर को नहीं करेंगे। इसमें प्रोसीजर, प्रोसीजर का मतलब Algorithms, Algorithms का मतलब लॉजिक। या डेटा को लेके काम करेंगे कि डेटा के साथ में अपन मेथड को बाइंड करेंगे और डेटा मेथड को बाइंड करके रेस्ट्रिक्ट कर देंगे डेटाज को। तो यह डेटा में कैसे काम करोगे, डेटा की एक्सेसिबिलिटी कैसे रखोगे, उसको यहाँ एम्फेसिस करेंगे अपन। और यहाँ पे अपन पूरा प्रोसीजर को ज़्यादा फोकस करते हैं। दोनों के स्टाइल अलग अलग है। Functional programming में अपन प्रोसीजर बेस्ड पूरी कोडिंग करेंगे, पूरी एक्टिविटीज को लिखेंगे, और यहाँ पे अपन एम्फेसिस करेंगे डेटाज को लेके अपन। तो दोनों का भी अलग अलग है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, functions transform data from one form to another. तो फंक्शंस जो ट्रांसफॉर्म होगा डेटा ना, वन एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में जाएगा, वो फंक्शंस के थ्रू जाएगा। मतलब functions transform data form from one form to another. तो कोई भी अपन डेटा की फॉर्म चेंज करेंगे तो फंक्शंस टू फंक्शंस चेंज करेंगे। अब यहाँ पे object can move and communicate with each other through member या मेंबर फंक्शंस के थ्रू कम्युनिकेट होगा, ठीक है ना। ये पॉइंट भी याद होना जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट देखें, डेटा एंड प्रोसीजर। प्रोसीजर का मतलब फंक्शंस और functions are loosely coupled in procedure paradigm. तो इसमें क्या होता है कि डेटा है ना और फंक्शंस, यहाँ पे ऐसे आइडिया लगा लो, ये दोनों है ना वो हो गया लूजली कपल्ड, मतलब ये हो गया आपका इंडिपेंडेंट होता है दोनों, यहाँ पे इंडिपेंडेंट होता है यहाँ पे, मतलब यहाँ बाइंड नहीं होती, नॉट बाइंड, अपन यहाँ पे बाइंड नहीं करते, यहाँ पे नॉट बाइंड मतलब डेटा को और फंक्शंस को बाइंड नहीं करेंगे अपन। तो यहाँ पे लूजली कपल्ड कर दो आप, यहाँ पे loosely coupled in procedure paradigm. तो ये एक ये पॉइंट हो गया। और यहाँ पे क्या होता है कि डेटा है ना प्लस फंक्शंस, इन दोनों को अपन टाइट करेंगे, टाइटली है ना कपल्ड करेंगे या बाइंड करेंगे, बाइंड टुगेदर। तो यहाँ पे ये हो गया tightly coupled to constitute object. तो यहाँ पे अपन पूरा है ना क्लास के अंदर डेटा को और फंक्शंस को बाइंड करके यूनिट बनाते हैं। यहाँ पे इंडिपेंडेंट यूज करते हैं Functional Programming में। Object Oriented Programming में डेटा और फंक्शंस को बाइंड करके फर्स्ट एक्टिविटीज इनकैप्सुलेशन की यूज करेंगे अपन। तो यहाँ पे टाइटली है ना कपल्ड होगा और यहाँ पे आपका डेटा फंक्शंस लूजली होगा मतलब। फिर ने-, नेक्स्ट पॉइंट देखो, data does not support inheritance. इसमें अपन रीयूजेबिलिटी का कंसेप्ट नहीं होगा कि इसमें आप है ना डेटा को रीयूज नहीं कर सकते।
कि डेटा को रीयूजेबिलिटी का कंसेप्ट नहीं होगा। कि एक बार अगर कोड लिख दोगे तो उस कोड को फिर अगर अपन इम्प्रूवमेंट करना चाहें तो बिगिनिंग से ही लिखो। तो यहाँ पे इनहेरिटेंस का कंसेप्ट नहीं, ये सपोर्ट नहीं करता फंक्शनल ओरिएंटेड। ये आपका है ना इनहेरिटेंस को सपोर्ट करेगा। तो अपन चाहें तो अपन new data and functions can be easily added, कि अपन एक नई क्लास बना के पुराने डेटा को एडोप्ट करके और अपन एक नई क्लास बना सकता हूँ मैं, जिसमें मेरा नया फीचर्स या नए अपने उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं अपन। तो यहाँ पे इनहेरिटेंस को ये सपोर्ट करता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, और प्रोसीजर ओरिएंटेड यानी Functional Programming इनहेरिटेंस को सपोर्ट नहीं करती। तो ये पॉइंट पे ना लिख सकते हो आप। एक ये जो अपना Functional Programming में पॉलीमॉर्फिज्म का कंसेप्ट नहीं होता, कि यहाँ पे पॉलीमॉर्फिज्म में मतलब functions overloading, operator overloading, virtual functions, ये बिल्कुल ये Functional Programming सपोर्ट नहीं करेगी। और ये पॉलीमॉर्फिज्म का कंसेप्ट सपोर्ट करता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, जिसमें पॉलीमॉर्फिज्म में आपका फंक्शंस ओवरलोडिंग की थ्योरी आ जाती है, फंक्शंस एंड ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ये पूरा ये सपोर्ट करता है। अपन यह नई डेफिनेशन बनाने की कोडिंग कर सकते हैं, ऑपरेटर ओवरलोडिंग। और ये जो Functional Programming होती है ये मेमोरी कम लेगी, मेमोरी कम ऑक्यूपाई करती है ये, और आपका जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में मेमोरी का ज़्यादा यूज होगा। तो ये less memory and more memory. फिर इसमें अपन देखें कि Functional Programming फ्रेंड फंक्शंस की थ्योरी को सपोर्ट नहीं करती, और, और इनलाइन फंक्शंस का कंसेप्ट इसमें नहीं होता। और इसमें क्या होता है कि ये फ्रेंड फंक्शंस और इनलाइन फंक्शंस को अपन यहाँ यूज में ले सकता हूँ। इसमें एक्सेस स्पेसिफायर नहीं होते Functional Programming में, यहाँ पे आपका एक्सेस स्पेसिफायर होंगे। ये डेटा को अपन किस वे में यूज करें, तो अपने पास तीन एक्सेस स्पेसिफायर होते हैं। तो आप सबको ये याद है कि प्राइवेट हो गया, पब्लिक हो गया, है ना, और एक आपका प्रोटेक्टेड हो गया, जबकि ये Functional Programming में नहीं होते। तो ये आपका मेन मेन पॉइंट है, तो आपको ये याद हो जाना चाहिए। तो इन पॉइंटों को अपन one by one with diagrammatically present भी कर सकते हैं। और अगर इसका पूरा एग्जाम्पल देखें कि इसका एग्जाम्पल बता दो, तो जैसे अपन C लैंग्वेज की कोडिंग करते हैं, है ना, फोर्ट्रान लैंग्वेज की कोडिंग करें, जैसे पास्कल लैंग्वेज में लिखते हैं अपन कोई भी कोड, पास्कल, है ना, इसे कोबोल में कोड लिखे, तो ये सब POP है, मतलब ये प्रोसीजर Oriented Programming होती है इनमें। और अपन जैसे जावा में कोड करें, अरे सी प्लस प्लस में भी अपन हुप्स का कंसेप्ट को फॉलो कर सकते हैं। पाइथन हो गई, पाइथन है ना, तो इनमें अपन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। ऐसे विजुअल बेसिक हो गई आपकी, विजुअल बेसिक, ये जो एग्जांपल है ये प्रोसीजर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के है। ये प्रोसीजर ओरिएंटेड में सी, फोर्ट्रान, पास्कल, कोबोल, ये आपका प्रोसीजर ओरिएंटेड में है। तो अगर C लैंग्वेज में कोई कोडिंग करे और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में कोडिंग करे तो अंतर होगा। अब मान लो कि अपन को C लैंग्वेज में कोई कोड का एग्जांपल बताना हो तो जैसे मैंने लिखा addition of two number, addition of two number, अरे तो अपन यहाँ लिखेंगे लाइब्रेरी फाइल लगा देंगे, यहाँ पे लाइब्रेरी फाइल इंक्लूड है ना S T D I O dot H conio dot H, है ना। फिर यहाँ पे सीधा अपन मेन यूनिट लिख देंगे वॉइड मेन। फिर मैंने मान लो यहाँ डेटा पार्ट ले लिया, इंटीजर में ए इक्वल टेन और बी इक्वल ट्वेंटी, और फिर मैंने मान लो कि integer C equal A plus B, ठीक है ना, इस तरह से लिख दिया। और फिर मैंने यहाँ पे प्रिंट करा दिया, ये प्रिंट करा दिया कि सी इक्वल परसेंट डी, यहाँ पे मैंने सी लिख दिया यहाँ पे, और फिर यहाँ पे गेट सी एच करके क्लोज कर दिया, गेट सी एच और क्लोज। तो ये जो कोड लिखा ना, ये आपका POP टाइप की स्टाइल हो गई है। ये जो मैं कोड लिख रहा हूँ ये POP है। और अगर इसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में लिखूँगा तो इसको ना लाइब्रेरी यहाँ यूज करूँगा include I O stream dot H, है ना। फिर मैं यहाँ पे क्लास का यूज करूँगा, जैसे क्लास एड, तो स्टाइल पूरी बदलूंगा। अब डेटा को यहाँ टाइटली कपल्ड, कपल्ड करूँगा, तो मैंने यहाँ पे मान लो इंटीजर ए ले लिया, है ना, ए ले लिया और एक यहाँ पे सेमी कॉलन, एक बी ले लिया, कॉमा लगा देना यहाँ पे, ठीक है ना, एक मैं सी ले लेता हूँ। फिर मैंने यहाँ पे पब्लिक ले लिया, है ना, पब्लिक बाद में मैंने यहाँ पे लिख दिया वॉइड रीड कर दिया। फिर मैंने यहाँ पे कोडिंग लिखी C out enter A B, A and B, है ना। फिर मैं यहाँ पे सीन ले लिया ए और बी, ठीक है ना, और फिर मैंने यहाँ पे वॉइड कर दिया डिस्प्ले।
फिर मैंने यहाँ पे सी आउट ले लिया, यहाँ पे लिख दिया C equal A plus B, addition कर दिया। फिर यहाँ पे सी को प्रिंट करा दिया, सी इक्वल है ना सी, यहाँ पे एंडल लिख दिया, एंडल, यानी ये फंक्शंस क्लोज हो गए। तो ये तो मैंने फंक्शंस बना दिए है ना, ये डेटा ले लिया, प्राइवेट टाइप का डेटा है, ये मेंशन नहीं किया, पर प्राइवेट है, बाय डिफ़ॉल्ट प्राइवेट ही होता है क्लास का डेटा। फिर मैंने यहाँ पे कोड को, क्लास को टर्मिनेट कर दिया। तो मैंने यहाँ क्या किया, यहाँ डेटा पूरा लूजली कपल्ड है, लूजली कपल्ड है कि यहाँ ए इंडिपेंडेंट है, बी इंडिपेंडेंट है, और ये फंक्शंस में पूरा मैंने प्रोसीजर बना दिया यहाँ पे। और यहाँ पे जो मैंने किया, यहाँ क्लास बना के मैं काम करता हूँ। फिर मान लो मैंने यहाँ पे किया वॉइड रीड, वॉइड रीड, यहाँ पे वॉइड मेन है ना, मैंने यहाँ लिखा वॉइड मेन, ठीक है ना। फिर मेन का बिगिन किया, फिर मैंने है ना ए एड एड क्लास से एक object बनाया, फिर एक्स डॉट रीड, ये रीड को कॉल कर लिया, एक्स डॉट डिस्प्ले, ये डिस्प्ले को कॉल कर लिया, और फिर यहाँ पे क्लोज कर दिया। तो ये रन कराने की थ्योरी हो गई मेरी। अब ये जो मैंने स्टाइल लिखी है ना, ये डबल ओ पी वाली स्टाइल है ये, तो दोनों में अंतर हो गया। यानी कि यहाँ पे जो स्टाइल है पूरा काम ये ना क्लास के अंदर object में ही आ गया पूरा। यहाँ पे ये object कहलाएगा ये वाला, तो इस object के थ्रू मैं पूरा काम करूँगा। फिर यहाँ पे object है, अब object में डेटा भी है, एक्स क्या है, एड है, एड क्या है, यूजर डिफाइंड डेटा है। तो यूजर डिफाइंड डेटा ये अपन ये नाम दे दिया। तो इस यूजर डिफाइंड डेटा में क्या रखा, तीन तो मैंने ये डेटा पार्ट ले लिया A comma B comma C, ठीक है ना, ये डेटा पार्ट ले लिया। फिर इन डेटा को मैं ऑपरेट करूँगा तो पब्लिक टाइप की एक्सेसिबिलिटी देके दो फंक्शंस बना दिए। फिर क्लास के टर्मिनेट लगा के क्लोज कर दिया। फिर इसको यूज करूँगा तो ये एक object बनाऊँगा, फिर object में सब कुछ इंक्लूडेड हो गया यहाँ पे। तो यह पूरा object को मैं फोकस कर रहा हूँ। object बनाने के लिए क्लास लिख लिखी, क्लास से object बना, object के थ्रू डेटा को मैं एक्सेस कर रहा हूँ, डायरेक्टली यूज नहीं कर रहा। तो जितना भी अपन शेयरिंग करेंगे ना, object के फंक्शंस टू फंक्शंस करेंगे डेटा को पूरा कम्युनिकेट। तो ये वाली स्टाइल आपको आ जानी चाहिए। तो दोनों में बहुत अंतर हो जाता है ना, प्रोसीजर ओरिएंटेड, Object ओरिएंटेड। तो Object ओरिएंटेड की अलग स्टाइल है, नाइनटीन एट्टी से इसकी हिस्ट्री शुरू होती है। और प्रोसीजर ओरिएंटेड की अगर हिस्ट्री देखें तो ये है ना एटी नाइनटीन फिफ्टी एट से इसकी हिस्ट्री शुरू हो जाती है। तो इसका जो Functional Programming का जो टाइम पीरियड रहा, यानी कि नाइनटीन एट्टी से बिफोर रहा, और नाइनटीन एट्टी के बाद जितनी भी लैंग्वेज आ रही है वो Object ओरिएंटेड टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए कोडिंग करो।
यानी कि कोई भी काम कर रहे हो ना तो विदाउट बैकग्राउंड डिटेल के पूरा फ्रंट एंड में डायरेक्ट है ना यूज करो, ऐसे टूल्स आ गए मतलब। तो दोनों में फंक्शनल में प्रोसीजर ओरिएंटेड में बहुत अंतर हो गया। तो ये मेन मेन जो मैंने पॉइंट्स है इनको पूरा डिस्कस कर दिया आपके सामने, तो इनको आप याद रख सकते हो, डिफ्रेंशिएट प्रॉपर वे में कर सकते हो, जहाँ ज़रूरत पड़े तो ये डायग्राम्स भी दे सकते हो। डायग्राम्स नहीं दो तो कम से कम पॉइंट तो लिख ही सकते हो आप। डायग्राम्स दोगे तो आपका जो मार्किंग करने का जो वे होगा वो अच्छा होगा, ठीक है ना। तो आप ये याद रखो। तो आज की क्लास को मैं यहीं पे एंड करूँगा। अच्छा लगे तो क्लास को ज़रूर सब्सक्राइब करें या शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दे। Thank you.